Good morning students, आज हम textbook में page number 37 के उपर करेंगे हमारा आज का topic है before, after, between अब ये पहले आप कर रहे से थे वो two digit वाले थे अब एक कितने digit वाले? three digit तब यहां पे first write what comes before and after मतलब आपको यहां पे between number दिया गया है आपको before and after number ये दोनों number लिखने है तो सबसे पहले first di आपको यहां पे three hundred forty seven अब जब three digit दिये तो याद रखना है सबसे पहले तो ये पहले ये दोनों digit three hundred ये forty line 47 है four before number लिखना है सबसे पहले तो seven है तो seven के पहले क्या आता है? six तो क्या होगा? three hundred forty six अब ये forty seven forty seven के बाद क्या आता है? forty eight आता है तो यहां पे three hundred forty eight ये आपको बीच में कौन सा number दिया है? between number आपको कौन से number लिखना है? before number and after number तो हमने क्या किया? सबसे पहले three hundred forty seven है तो forty seven के पहले क्या आता है? forty six तो क्या याद रखना है? three और four ये number सेम रहेंगे यहां पे seven है तो seven के पहले क्या आता है? six तो लिखा हमने अब after number मतलब इसके next number उसके बाद वाला number यहां पे 7 दिया है, तो 7 के बाद क्या आता है, तो यह सेम रहेगा, अब next दिया है आपको 652, तो 52 के पहले 51 आता है, तो सबसे पहले यह, 651 अब 52, आपता नमबर क्या हो जाएगा, 52 के बाद क्या आता है, 53, तो 653 नेक्स्ट है 735 700 का क्या रहेगा यहां पे 35 35 यह के पहले 34 तो यह 734 735 35 के बाद क्या आता है 36 आता है तो 736 आपको कौन सा between number दिया है कौन सा number लिखना है before and after number यह दो number लिखने हैं आपको अब next दिया है यहां पे 230 जब ऐसे 0 वाले हो तो यह क्या रखना है सबसे पहले यहां पे लिखेंगे हम 2 अब 30 के पहले 29 आता है बट यह 0 वाला number है 3030 तो यह दोनों number को याद रखना है 3 के पहले क्या आता है 2 जब 0 दिया हो तो मैंने बोला था आपको याद रखना है जब इफो नंबर में यहां पे क्या लिखना है आपको 9 तो अब यह 229 230 अब 30 के बाद क्या आएगा 231 तो यह गया line में 229 230 231 अब next दिया है आपको यहां पे 109 109 है तो 10 जीरो अब यह दोनों नंबर तो सेम रहेंगे 9 के पहले क्या आता है 8 तो यह हो गया 108 109 9 के बाद क्या आता है 10 तो 110 वेसे अब next दिया है आपको 499 बीच में कौन सा दिया है 499 तो यहां पे 99 है तो 499 है तो क्या आएगा यहां पे 98 498 अब यहां पे क्या दिया है 499 आपको नहीं पता चल रहा है कि आपटा नंबर अब कितना आएगा तो क्या रयाद रखना यह तीनों नंबर जब ऐसे 99 वाले दिया है 4 के बाद क्या आता है 5 और मैंने क्या सिखाया था 9 हो आपटा नंबर में तो यह दोनों क्या हो जाएंगे 9 9 तो 499 500 अब 500 तो 500 1 500 के बाद आता है 501 तो 499 500 501 अब नेक्स दिया है आपको 855 तो यहाँ पे दिया है आपको 55 तो 55 ए 854 5 दिया है तो 5 के पहले 4 आता है तो 854 अब यह 855 55 के बाद क्या आता है 56 तो 856 अब नेक्स दिया है 990 हाइट 98 के पहले 97 आता है तो 997 क्या आएगा 997 98 के बाद क्या आएगा 99 तो 999 अब यहाँ पे दिया है 741 तो 704 का 4 रहेगा यहाँ पे 1 है तो उसके पहले 1 जब दिया है तो आपको क्या लेखना है यहाँ पे 0 तो 440 sorry 740 अब 741 41 के बाद क्या आता है 42 तो यहाँ पे 742 अब नेक्स दिया है 666 तो 66 के पहले क्या आता है 65 665 अब यहाँ पे है 66 66 के बाद क्या आता है 67 7 नेक्स नमबर आप्टर नमबर 667 अब यहाँ पे आपको दिया है 900 जब दो यहाँ पे सिखा था जब इसे 0 वाले है तो इसमें यहाँ से ही स्टार्ट करेंगे तो before नमबर में यहाँ पे 9 है तो यहाँ पे इसके पहले क्या आता है 8 और मैंने सिखा था जब 0 है तो क्या आएगा 9 तो 899 900 अब 900 के बाद 901 क्या आएगा 901 अब नेक्स आपको दिया है write the number between यहाँ पे आपको between number दिया था तो आपको before and after number लेखना था अब यहाँ पे आपको before and after number दिया गया आपको कौन सा number लिखना है between number अब यहाँ पे देखो 150 150 50 के बाद क्या आता है 51 और 52 हो जाएगा यह तो 151 यह गया अब यहाँ पे है 369 69 के बाद क्या आता है 70 तो यहाँ पे 370 तो देखो यहाँ पे 371 Next is 983 984 83 के बाद क्या आता है 84 तो 84 85 अब यह 742 42 के बाद 43 44 अब Next is 598 क्या है यहाँ पे 590 अब नेक्स नमबर है यहाँ पे 598 क्या है कौन सा नमबर है यह 598 तो 98 के बाद क्या आता है 99 तो 599 और यह 600 हो गए अब यहाँ पे 225 तो 25 के बाद क्या आता है 26 नहीं 226 अब नेक्स टे 375 75 के बाद 76 77 852 52 के बाद 53 आता है 853 54 अगर ईसे जो मैंने 2 करवाए बाकी के जो यह 2 है आपको क्या करना है प्रेक्टिस के लिए टेक्सभूक के अंदर ही करना है मैंने आज आज आपको 3 डीक्सट में 24 आप्टर एंड बीट्वीन नमबर करवाए वो आज आपको टेक्स्बुक में ही करना है थेंक यू